नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और IAS PCS Pathshala आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम Miscellaneous टॉपिक की बात करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि UPPCS में Miscellaneous टॉपिक का एक मेजर सेक्शन होता है। हर बार बहुत से क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो Miscellaneous टॉपिक से आते हैं। फिर भी बच्चों को बहुत प्रॉब्लम होता है ये जानने में कि एक्चुअली Miscellaneous होता क्या है, किस टाइप के क्वेश्चन को Miscellaneous बोला जाता है, कहाँ से क्वेश्चन Miscellaneous से आते हैं, कौन से सोर्सेज है जहाँ से हम उसको प्रिपेयर करें। तो ऐसे काफ़ी क्वेश्चन है जो बच्चों के दिमाग में रहते हैं और मैंने यूट्यूब पर देखा है इसका कोई कॉन्क्रीट आंसर है नहीं। बहुत लोगों ने बहुत कुछ वीडियो बनाई है, बट इसका एक पिन पॉइंटेड आंसर या फिर आप ये कह सकते हो कि एक ऐसा वीडियो जिसमें आपको Miscellaneous के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए, ऐसा मुझे यूट्यूब पे वीडियो दिखे नहीं। तो इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि आप Miscellaneous टॉपिक को कैसे डील करें UPPCS 2022 के लिए और कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनको आप फोकस में रखें। मैं इस वीडियो में आपको छह ऐसे टॉपिक बताऊंगा प्रीवियस ईयर ट्रेंड के हिसाब से जिससे हमेशा क्वेश्चन आते हैं और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके पेपर में आपका कट ऑफ क्लियर करने के लिए। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए और इस वीडियो में जो बताए गए हैं उस चीज को अप्लाई करिए, तभी आपको इसका फायदा होगा। सुनने से देखिए बहुत ज्यादा फायदा होता नहीं है। तो I hope आप मेरी बताई हुई चीजों को अप्लाई करेंगे और उसका फायदा आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। तो आगे बढ़ते हैं। जो इस वीडियो में नए हो मेरे बारे में कुछ जानकारी देख सकते हैं इधर। तो हम यहाँ इन टॉपिक्स को डील करेंगे। पहला यह है कि Miscellaneous होता क्या है। कई लोग को यही कंफ्यूजन होता है कि कौन कौन से टॉपिक Miscellaneous में आते हैं, तो हम यहाँ ये बात करेंगे। दूसरा ये है कि इंपॉर्टेंस क्या है Miscellaneous का, कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्री में। तीसरा क्वेश्चन ये है कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हम ये देखेंगे, तभी हमको समझ में आएगा कि हमको सोर्सेज कौन कौन से रेफर करने हैं। और चौथा आपका है कौन कौन से सोर्सेज इंपॉर्टेंट हैं, और आपका पांचवा है कि इंपॉर्टेंट Miscellaneous टॉपिक कौन कौन से हैं। और मैं ये प्रीवियस ईयर ट्रेंड के हिसाब से आपको बताने की कोशिश करूंगा कि कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जहां से पिछले वर्षों में मैक्सिमम क्वेश्चन निकले हैं और उसी टॉपिक्स को आपको प्रिपेयर करके जाना है सबसे अच्छे तरीके से। तो चलिए सबसे पहले हम यही बात करते हैं कि Miscellaneous होता क्या है। तो जैसे आप UPPCS का सिलेबस देखोगे तो अलग अलग आपको टॉपिक मिल जाएगा, आपको हिस्ट्री मिलेगा, POLITY मिलेगा, इकोनॉमिक्स मिलेगा, आपको SCIENCE मिलेगा, यूपी स्पेशल मिलेगा, करंट मिलेगा। तो इन्हीं टॉपिक में से बेसिकली Miscellaneous निकल के आता है। Miscellaneous ऐसे टॉपिक होते हैं जो कि आपके जो कोर जीएस है ना उसके अंदर फिट नहीं होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका एग्रीकल्चर डेटा हो गया, मिनरल डेटा हो गया, तो इनको देखने को आप कह सकते हो कि ये इकोनॉमिक्स के पोर्शन है, बट ये Miscellaneous में आते हैं। सेंसस हो गया तो सेंसस आप कहो कि GEOGRAPHY में आते हैं, बट इसको हम Miscellaneous में रखते हैं। आपका ISFR हो गया, Indian state of forest report, तो ये भी आपका Miscellaneous टॉपिक हो गया। तो बेसिकली Miscellaneous टॉपिक वो टॉपिक होते हैं जो आपके कोर जीएस के टॉपिक नहीं होते, निकलते तो वो जीएस के टॉपिक में से ही हैं, बट उनको आप एक जीएस के सेट पैटर्न में फिक्स नहीं कर सकते हो, तो वो टॉपिक हम Miscellaneous में रखते हैं। तो जब आगे मैं आपको क्वेश्चंस के एग्जाम्पल दिखाऊंगा तब आपको ये ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि हम किन टॉपिक की बात कर रहे हैं। तो I hope आप यहाँ तक तो बातों को समझ गए होंगे। हमारा सेकंड पॉइंट ये है कि importance of Miscellaneous topic in pre. तो अगर आप प्री की बात करें तो हर साल आपको कम से कम 20 से 25 क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि Miscellaneous से मिल जाएंगे। मतलब अगर आप चाहें तो इनको जीएस के अलग अलग सेक्शन में भी डिवाइड कर सकते हैं, बट अगर से अलग से बात करें तो आपको 20 से 25 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो Miscellaneous टॉपिक से मिल जाएंगे। तो काफी बड़ा सेक्शन हो जाता है। तो मतलब इसको एक लेवल तक प्रिपेयर करना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि कई क्वेश्चन इसमें ऐसे होते हैं जो थोड़े मेहनत से आपके सॉल्व हो जाएंगे। तो पूरी तरह Miscellaneous टॉपिक को छोड़ के नहीं जाना है, इसको एक अलग तरीके से प्रिपेयर करना है। और मैं आपको सोर्सेज बताऊंगा कहाँ से प्रिपेयर करना है और किन किन टॉपिक्स को प्रिपेयर करना है। चलिए तो हम तीसरे पार्ट में ये देखते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, तो आपको काफी आइडिया हो जाएगा। तो जैसा आप ये देख सकते हैं सेंसस से क्वेश्चन आया है कि सेंसस 2011 के हिसाब से यूपी की लिटरेसी रेट क्या थी।
तो यहाँ आपके चार ऑप्शन है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ये होते हैं आपके Miscellaneous क्वेश्चन। एक दो लोग ये भी बोल रहे थे कि सर जो ऑप्शन में करेक्ट है वो बता दो, तो इसमें करेक्ट बताने कोई मतलब नहीं है ना, मैं तो आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ कि प्रीवियस ईयर में कैसे आए हैं। तो जब आप प्रीवियस ईयर लगाएंगे तो इन सब क्वेश्चनों का आप आंसर वैसे ही देख लोगे। ये बेसिकली आपको एक एग्जाम्पल दिखाने का तरीका है कि आपको किस टाइप के क्वेश्चन प्रिपेयर करने हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हो इस क्वेश्चन में कि India state of forest report 2017 के बारे में पूछा है कि total geographical area of country under forest कितना है। जैसे आप ये क्वेश्चन देख सकते हो, यहाँ आपको चार यूपी का डिस्ट्रिक्ट दिया है, उसमें पूछा है कि लोएस्ट फीमेल लिटरेसी रेट कहाँ पे है एज पर 2011 सेंसस। आपका क्वेश्चन नंबर ये है एक कि largest producer of cardamom and pepper in India. तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसा मैंने बताया आपको कि एग्रीकल्चर डेटा हो गया, मिनरल डेटा हो गया, कौन सा स्टेट लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, किसकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपके आते हैं इसी में से। अगर देखा जाए तो आपको कहेंगे कि GEOGRAPHY का क्वेश्चन है या एग्रीकल्चर क्वेश्चन है, बट बेसिकली इसको Miscellaneous टॉपिक में ही ऐड कर लिया जाता है। जैसे क्वेश्चन ही देखेंगे आप कि which of the following country is the leading producer of iodine in the world, तो यहाँ पे आपके ऑप्शन दिए गए हैं। इसके बाद आपका ये क्वेश्चन है कि 2011 सेंसस के हिसाब से इन चारों में से किस स्टेट में लोएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशियो है both in rural and urban area. ये क्वेश्चन देखिए 2011 सेंसस के हिसाब से पूछा है कि which of the state has the largest rural population, सबसे ज्यादा गांव की आबादी कौन से स्टेट में यहाँ रहती है। इसी तरह आपका ये क्वेश्चन है, यहाँ आपको चार ऑर्गेनाइजेशन दे दिए गए हैं, उनके हेडक्वार्टर दे दिए गए हैं और बाकी आपको यहाँ मैच करना है कि कौन किसका हेडक्वार्टर है। तो ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं, इंटरनेशनल हेडक्वार्टर आएंगे आपको, नेशनल हेडक्वार्टर आएंगे, तो ये सारे क्वेश्चन जो है वो Miscellaneous टॉपिक में चले जाते हैं। आप ये क्वेश्चन देख सकते हो, इस टाइप का क्वेश्चन है कि which one of the following is not an element of rural community, तो कौन सा ग्रामीण समुदाय का तत्व नहीं है। तो ये देखिए ये क्वेश्चन जो है ना सिंपली कॉमन सेंस में है, तो ऐसे क्वेश्चन को भी आप Miscellaneous में रख दोगे जो कि कहीं भी जीएस में सेट नहीं होते। जैसे ये क्वेश्चन आपका हो गया, उसी तरह आपका ये क्वेश्चन हो गया अर्बनाइजेशन से रिलेटेड है कि which of the following is known as the acceleration stage in urbanisation curve. तो ये सब टाइप के क्वेश्चन जो है ना आप अर्बनाइजेशन का टॉपिक पढ़ोगे तो वहां आपको मिल जाएगा। यहाँ फिर आपको सेंसस से क्वेश्चन है कि which of the following state is the most popular state in India, तो ऑब्वियस सी बात है आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा। तो देखोगे बहुत से क्वेश्चन बहुत सिंपल सिंपल आए हैं, जैसे पूछ लिया पिछले साल में कौन सा मोस्ट पॉपुलर है, और कुछ कुछ क्वेश्चन आपको टफ आए हैं। तो पहले आपको Miscellaneous में दो चीज ध्यान रखनी है कि Miscellaneous को आपको ऐसे लेके नहीं चलना है कि बहुत टफ है और नहीं हो सकता है। आपको पेपर में दिया हुआ 150 में से 150 क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना होता है, आपको वहां पे सिर्फ कट ऑफ क्लियर करना है, मैक्सिमम मार्क्स ला देंगे तो आपका कहीं मेरिट में नाम नहीं हो जाएगा, क्योंकि प्री का मार्क्स आपका फाइनल मार्क्स में नहीं जुड़ता है। तो इसीलिए आपको दुनिया भर की चीजें नहीं पढ़नी है। आप क्या करिए, अपना जीएस का स्टैटिक पोर्शन स्ट्रांग रखिए, आप करंट अफेयर स्ट्रांग रखिए, उनमें से ही बहुत से क्वेश्चन ऐसे होंगे ना जो कि आपकी ऑटोमेटिक Miscellaneous क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे, वहां से भी आप Miscellaneous सॉल्व कर लेंगे। बाकी बचे हुए Miscellaneous के मैं आपको सोर्स बता दूंगा, आप वहां से उसको सॉल्व कर लेंगे। तो अगर आपको 20 से 24 क्वेश्चन आएंगे ना तो आप आराम से 15-16 क्वेश्चन यहाँ से निकाल लेंगे, कोई इशू नहीं है इतना बड़ा कि Miscellaneous को लेकर इतना टेंशन लिया जाए। तो जो मैं सोर्सेज बताऊंगा, जो स्ट्रेटेजी बताऊंगा, आप उसी को फॉलो करिएगा तो आपको काफी फायदा होगा। नहीं तो Miscellaneous को लेकर बच्चे बहुत भटक जाते हैं और लास्ट में इधर उधर की pdf और ये वो पढ़ने लगते हैं, जिसका कोई फायदा नहीं होता। इसके बाद आपका तीसरा टॉपिक है सोर्सेज। तो सोर्सेज बताने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या क्या है Miscellaneous के, तभी आप समझ पाएंगे कि कौन कौन से सोर्सेज आपको पढ़ने हैं। तो ये आपकी इंपॉर्टेंट Miscellaneous टॉपिक लिस्ट हो गई। तो आप यहाँ देख सकते हैं छह टॉपिक जो हैं वो इंपॉर्टेंट है। पहला हो गया आपका लाइव स्टॉक सेंसस, दूसरा आपका हो गया India state of forest report 2021 और टाइगर रिपोर्ट 2018। तो आईएसएफआर रिपोर्ट 21 में आई है और टाइगर रिपोर्ट 18 में आई है, तो ये रिपोर्ट आपकी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तीसरा आपका हो गया एसआरएस बुलेटिन, बोथ यूपी का, इंडिया का है। एसआरएस बुलेटिन मतलब आपका टीएफआर हो गया, आपका एमएमआर हो गया, आपका आईएमआर हो गया, तो जो मोर्टेलिटी रेट हो गई, आपका फर्टिलिटी रेट हो गई, तो ये बेसिकली चीज जो होता है वो एसआरएस बुलेटिन होती है। चौथा आपका हो गया एग्रीकल्चर मिनरल डेटा। जैसे मैंने आपको क्वेश्चन दिखाया है कि कार्डमम का सबसे ज्यादा प्रोड्यूसर कौन सा है, आपका कोको का कौन सा है, माइका का कौन सा है, कॉपर का कौन सा है, टिन का कौन सा है, तो ये बेसिकली पूछ लेता है। इसके बाद आपका सबसे इंपॉर्टेंट जो है सेंसस। सेंसस आपका यूपी का भी और इंडिया का भी, दोनों काफी इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से पढ़ के जाना है। इसके बाद लास्ट है जो आपका अर्बनाइजेशन हो गया और साथ में headquarters of international organisation and UP institution. मतलब बेसिकली आपको अर्बनाइजेशन के कुछ क्वेश्चंस पढ़ने हैं, इसके साथ आपको हेडक्वार्टर पढ़ना है जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हो गए, चाहे यूएन के ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर हो गए, आपके यूएन के जो परमानेंट बॉडी है उनके हो गए, स्पेशलाइज्ड ऑर्गन जो हो गए उनके हो गए, यूपी के जो मेजर इंस्टीट्यूशंस हो गए उनके हेडक्वार्टर। तो बेसिकली ये जो छह टॉपिक है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर में इनमें से क्वेश्चन काफी आए हैं, तो ये छह टॉपिक को आपको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। और मैं आपको सोर्सेज बताऊंगा कि आपको कहाँ से इसको प्रिपेयर करना है। तो फाइनली अब हम सोर्सेज की बात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको सिर्फ तीन रिसोर्स पढ़ना है। पहला यहाँ आपकी बेसिक जीएस की जो नॉलेज है ना वो काम आएगी आपको। पहला जो बेसिकली आप जो जीएस में पढ़ेंगे वो यहाँ अप्लाई करेंगे, कई क्वेश्चन वहां से आपके निकल आएंगे। दूसरा आपका ऑनलाइन हो गया, आप ऑनलाइन रिसोर्स पढ़ेंगे। और तीसरा आपका हो गया माई नोट्स, जो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। अभी मैं इसके कुछ नोट्स बनाऊंगा, जैसे अर्बनाइजेशन के नोट्स हो गए, मैं कोशिश करूंगा कि सेंसस के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनके नोट्स बना लूं, कुछ इंपॉर्टेंट मिनरल डेटा के नोट्स प्रोवाइड कर दूं। तो बेसिकली आपको मेरे नोट्स पढ़ने हैं जो कि मैं नेक्स्ट मंथ प्रोवाइड कराऊंगा, क्योंकि ये आप लास्ट मोमेंट में पढ़ेंगे। तो ये जो तीन चीज हो गए यही आपको रिसोर्स पढ़ने हैं। अब ये रिसोर्स कैसे यूज करने हैं, चलिए हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए पहला जो आपका जीएस का नॉलेज है उसमें तो कोई बताने की बात नहीं है, जो आपको पता होगा उसमें से ही आप आंसर निकाल लेंगे, उसके लिए कुछ अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। दूसरा आपका हो गया ऑनलाइन रिसोर्सेज। तो आपको ऑनलाइन क्या क्या चीजें चेक करनी है। पहला आपका जो एग्रीकल्चर और मिनरल डेटा हो गया वो आपको ऑनलाइन देखना है। रीजन ये है ना कि आप किसी भी कोचिंग का मटेरियल या कुछ भी पढ़ोगे तो बहुत आउटडेटेड डेटा मिलेगा। तो आप क्या करोगे, जो पिछले वर्षों में पूछे जा चुके हैं एग्रीकल्चर या मिनरल के क्वेश्चन, उनमें जो कमोडिटीज पूछी जा चुकी है, चाहे राइस का हो गया, कोको का हो गया, पेपर का हो गया, टिन का हो गया, माइका हो गया, कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, कुछ भी हो गया, उनको आप बेसिकली देख लोगे प्रीवियस क्वेश्चन से कि क्या क्या पूछे गए और उनका करंट टाइम में कौन सा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है वर्ल्ड में और इंडिया में, प्लस अगर से कुछ एग्रीकल्चर कमोडिटी जो यूपी में होती है तो वो कौन कौन सी है, यूपी किस किस चीज में आगे है, आपको ये देखना है। ये बेसिकली आपको ऑनलाइन रिसोर्स से मिल जाएगा, आप इंटरनेट पे सर्च करना, जो लेटेस्ट डेटा होगा वो आपको मिल जाएगा। और मैं कोशिश करूंगा अगर से कोई मुझे डेटा, कोई नया रिपोर्ट मिल जाए इस बारे में तो मैं अपने Telegram CHANNEL पर उसको डाल दूंगा, तो आप वहां से जाकर उसको ले सकते हैं। लास्ट आपका हो गया माई नोट्स। तो कुछ कुछ टॉपिक्स हैं जैसे अर्बनाइजेशन के हो गए, सेंसस के हो गए और आपका आईएसएफआर रिपोर्ट हो गए। तो ये कुछ टॉपिक्स हो गए जिन पे मैं नेक्स्ट मंथ मतलब मई में शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड करूंगा। ये नोट्स मैं अपने Telegram पे प्रोवाइड करूंगा, तो वहां से आपको इसके नोट्स मिल जाएंगे। तो तीन चार टॉपिक तो मैं आपको अपने नोट्स से करवा दूंगा, दो तीन टॉपिक आप ऑनलाइन खोज लेना और बाकी अपने जीएस के रिसोर्स से पढ़ लेना। तो इस तरह करके आप आराम से Miscellaneous टॉपिक को कवर कर सकते हो, आपको कोई अलग से रिसोर्स पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने बहुत सा वीडियो देखा है कि लोग पता नहीं क्या क्या बता देते हैं, इसके लिए कोई अलग बुक पढ़ लो, तो यार टाइम भी नहीं है पढ़ने का और इतना जरूरत भी नहीं पढ़ने का, क्योंकि जो हम पढ़े हैं बेसिकली हमको उसी में से आंसर निकालना है। आप हर टॉपिक के लिए अलग बुक रेफर करोगे तो डेढ़ सौ टॉपिक की डेढ़ सौ बुक हो जाएगी, तो ऐसा हमको नहीं करना है।
बेसिकली जो रिसोर्स हमने रेफर की है, जो हमने पढ़ा है, उसी में से आंसर निकालना है। तो इसीलिए मैं आपको वही रिसोर्स बता रहा हूँ जो आप कर सकते हैं और जो ईजिली दो महीने में कवर हो जाएगी। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि Miscellaneous टॉपिक को कैसे डील किया जाता है एग्जाम में और आपको क्या करना है आगे। तो दोस्तों मेरे Telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप Telegram channel जाकर ज्वाइन कर सकते हो। जब भी मैं नोट डालूंगा आपको वहां पे मिल जाएगा। साथ ही आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अभी UPPCS से रिलेटेड बहुत से टॉपिक्स आने वाले हैं। मैं सीसेट को कवर करने वाला हूँ, मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कैसे टैकल करना चाहिए, कैसे एलिमिनेशन मेथड UPPCS में लगाना चाहिए, मैं उसको भी डील करने वाला हूँ। और Miscellaneous के नोट्स को भी लेकर मैं इसी चैनल पर अपडेट करूंगा आपको। तो दोस्तों I hope आपको इस वीडियो से कुछ फायदा मिला होगा। अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप इसी तरह मेहनत करते रहिए। Thank you and God bless you all.